Railway recruitment cell RRC western railway में notification number RRC slash W R slash zero three slash two thousand twenty four engagement of apprenticeship programme post के लिए वैकेंसी जारी की गई है, जिसके लिए आप ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैं ऑफिशियल साइट का लिंक आपको प्रोवाइड कर दूंगा, जहां से आप नोटिफिकेशन को भी रीड कर सकते हैं, अपने फॉर्म को भी फिल कर सकते हैं। आप इस लिंक पे क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पे देखिए डाउनलोड नोटिफिकेशन का टैब मिल जाएगा। आप इस पर क्लिक करेंगे, आपको ऑफिशियल नोटिफिकेशन डाउनलोड हो जाएगा। अगर आप फॉर्म को फिल करना चाहते हैं तो क्लिक कर टू अप्लाई ऑनलाइन का टैब मिलेगा, आप जो कि इस पर क्लिक कर देंगे तो हमारा देखिए ऑनलाइन अप्लाई का पोर्टल जो कि ओपन हो चुका है। सबसे पहले हमें रजिस्ट्रेशन करना है। क्लिक कर टू रजिस्ट्रेशन का टैब मिल जाएगा, आप इस पर क्लिक करेंगे तो आपका रजिस्ट्रेशन पेज ओपन हो जाएगा। उसके बाद please select the state you belong to, जिस भी स्टेट से आप बिलोंग करते हैं अपने स्टेट को इस तरीके से सेलेक्ट कर लेंगे। अगर आपके पास आधार कार्ड है तो अपना आधार कार्ड नंबर यहाँ फिल कर देंगे। अगर आपने अपना आधार कार्ड के लिए आवेदन किया है तो उस केस में आप सेकंड वाला ऑप्शन सेलेक्ट करेंगे, उसका एनरोलमेंट नंबर आप यहाँ पे फिल कर देंगे। अगर आपके पास आधार कार्ड है तो आप पहला वाला ऑप्शन सेलेक्ट कीजिए, आधार कार्ड नंबर, और 12 डिजिट का आधार कार्ड नंबर आप यहाँ पे जो कि फिल कर देंगे। कैंडिडेट फुल नेम, तो अपना यहाँ पे देखिए कंप्लीट फुल नेम इस तरीके से जो कि फिल कर देंगे, जो कि क्लास टेंथ के अकॉर्डिंग होना चाहिए। उसके बाद फादर या हस्बैंड नेम आप फिल कर सकते हैं, जैसे हमने अपने फादर का नेम फिल कर लिया एग्जाम्पल के तौर पे। उसके बाद जो कि आप जेंडर बताएंगे, मेल या फीमेल, आप उसे सेलेक्ट कीजिए। कम्युनिटी, जिस भी कैटेगरी से आप बिलोंग करते हैं अपनी कम्युनिटी को इस तरीके से जो कि आप सेलेक्ट करेंगे। अपना यहाँ पे जो कि मोबाइल नंबर आप फिल करेंगे, सॉरी ईमेल आईडी अपना यहाँ फिल करेंगे, मोबाइल नंबर आगे आपको यहाँ पे फिल करना है। उसके बाद डेट ऑफ बर्थ, तो आपको कैलेंडर के माध्यम से आप कैलेंडर ओपन कर लेंगे। पहले जो कि अपना ईयर सेलेक्ट करेंगे इस कैलेंडर के माध्यम से, उसके बाद मंथ की एंट्री करेंगे, फिर डेट की एंट्री कर देंगे। तो आपका एज जो है यहाँ पे कैलकुलेट हो जाएगा बाईस दस दो हज़ार चौबीस के अकॉर्डिंग। अगर आप फिजिकली हैंडीकैप हैं तो आप यहाँ पे यस की करेंगे। दिव्यांगता का जो कि आप प्रकार बताएंगे किस तरीके की दिव्यांगता है, अगर नहीं है तो सिंपली आप यहाँ पे नो कर देंगे। Are you an ex serviceman है तो आप इसे यस कीजिए, या आप वार्ड ऑफ एक्स सर्विसमैन है तो आप इसे यस कीजिए। Ward of serving defence personnel है तो आप इसे यस कीजिए, नहीं है तो सिंपली आप नो पे ही रहने देंगे। आईटीआई की जो कि आपकी क्वालिफिकेशन डिटेल आपको यहाँ पे फिल करनी है, तो सबसे पहले आपको यहाँ पे ट्रेड देखने को मिल जाएगा। जिस भी ट्रेड से आप आवेदन करना चाहते हैं आपका ट्रेड आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। इस तरीके से सेलेक्ट करेंगे। आईटीआई पास ट्रेड, तो आपको जो यहाँ पे जो कि आपका ट्रेड देखने को मिल जाएगा, दोनों आप इसे सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद आपको नेक्स्ट का टैब मिलेगा, आप जो कि इस पर क्लिक कर देंगे। हमारा रजिस्ट्रेशन देखिए यहाँ पे कंप्लीट हो चुका है। अब जो कि हमारे ईमेल आईडी पे रजिस्ट्रेशन नंबर और पासवर्ड भी प्राप्त हो चुका है, और आपके देखिए मोबाइल नंबर पे आपको एक ओटीपी प्राप्त होगा, जिसे आपको लॉगिन करते टाइम आपको उसकी आवश्यकता पड़ने वाली है। क्लिक कर टू लॉगिन वाले टैब पे क्लिक करेंगे। उसके बाद अपना रजिस्ट्रेशन नंबर जो कि आपको ईमेल आईडी से प्राप्त हो जाएगा, उसके बाद पासवर्ड इसको यहाँ एंट्री करेंगे, उसके बाद लॉगिन वाले टैब पे क्लिक कर देंगे।
नेक्स्ट पेज पे आपको यहाँ पे देखिए मोबाइल नंबर आपको वेरीफाई कराना है, तो आपके मोबाइल नंबर पे जो आपको ओटीपी वेरिफिकेशन कोड प्राप्त हुआ है इस तरीके से जो कि आप फिल कर देंगे। वेरीफाई मोबाइल वाले टैब पे क्लिक कर देंगे तो आपका मोबाइल नंबर यहाँ से जो कि वेरीफाई हो जाएगा। किसी कारणवश अगर आपको ओटीपी प्राप्त नहीं होती है तो आप लॉगिन करेंगे और रीसेंड ओटीपी पे क्लिक करेंगे तो आपको जो कि ओटीपी प्राप्त हो हो जाएगी। अगर किसी कारणवश अगर आपने मोबाइल नंबर गलत फिल कर लिया कर दिया या किसी कारणवश आपका मोबाइल नंबर एक दो डिजिट गलत हो गए तो आप यहाँ पे रीचेक करके अपना मोबाइल नंबर दोबारा जो कि आप चेंज कर सकते हैं। जैसे हमने ओटीपी अपना फिल कर दिया, वेरीफाई मोबाइल वाले टैब पे क्लिक करेंगे तो हमारा देखिए मोबाइल नंबर वेरीफाई हो चुका है। अब जो कि मैं पासवर्ड चेंज करना है, अब यहाँ पे ओल्ड पासवर्ड आपको कहाँ से मिलेगा, तो आपकी मेल आईडी से मिल जाएगा, उसे आप जो कि यहाँ पे फिल करेंगे। न्यू पासवर्ड जो कि आपको यहाँ पे बनाना है तो आपका पासवर्ड कैसा होना चाहिए, अल्फा न्यूमेरिकल का आप यूज़ करेंगे, मिनिमम फाइव टू फिफ्टी कैरेक्टर के बीच में आपका जो कि पासवर्ड होना चाहिए। पासवर्ड को जो कि आप कंफर्म करेंगे, अपडेट कर देंगे पासवर्ड को, तो जो आप न्यू पासवर्ड बनाएंगे उसी पासवर्ड से जो कि आप फॉर्म फॉर्म को जो कि दोबारा लॉगिन करेंगे। अब जो कि हमें फॉर्म को दोबारा लॉगिन करना है, रजिस्ट्रेशन नंबर जो आपको मेल आईडी से प्राप्त हो जाएगा उसे फिल करेंगे। पासवर्ड जो आपने डिजाइन किया है न्यू वाला, आप जो कि उसे फिल करेंगे, लॉगिन वाले टैब पे क्लिक कर देंगे। हमारा फॉर्म देखिए यहाँ पे लॉगिन हो चुका है। उसके बाद रजिस्ट्रेशन डिटेल आपको देखने को मिल जाएगी। एप्लीकेशन फॉर जिस भी डिवीजन से आप फॉर्म को आवेदन करना चाहते हैं आपको यहाँ पे देखिए डिवीजन या वर्कशॉप का नेम देखने को मिल जाएगा। अपने अकॉर्डिंग आप जिस भी डिवीजन से आवेदन करना चाहते हैं इस तरीके से सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद सेव वाले टैब पे क्लिक कर देंगे। नेक्स्ट स्टेप में एजुकेशनल क्वालिफिकेशन, मैट्रिकुलेशन डिटेल जो कि फिल करेंगे, क्लास टेंथ की डिटेल जो कि फिल करेंगे। प्लीज नोट, तो यहाँ पे एक नोट दिया गया है, अभ्यर्थी अपने मानक दसवीं परीक्षा मार्कशीट में दर्शाए गए सभी विषय के संबंध में अपने अंक दर्ज करें। मतलब जितने भी आपके मार्कशीट में सिलेबस दिए हुए हैं सभी को आपको दर्शाना है, चाहे वो आपका अल्टरनेटिव सब्जेक्ट हो, चाहे ऑप्शनल सब्जेक्ट हो, चाहे एडिशनल सब्जेक्ट हो, जितने भी आपके मार्कशीट में सब्जेक्ट दिए हुए हैं सभी को आपको दर्शाना होगा। ऐसा नहीं है कि आप जो कि बेस्ट फोर या फाइव सब्जेक्ट ही फिल करेंगे, जितने सब्जेक्ट हैं सभी को जो कि आप फिल करेंगे। यही बातें जो कि आपको यहाँ पे नोट में बताई गई हैं। आई होप आप समझ गए होंगे। यहाँ पे बोर्ड का नेम, अगर इन दोनों में से आपका आपका बोर्ड है तो आप सेलेक्ट कीजिए, नहीं है तो आप अदर वाला ऑप्शन जो कि सेलेक्ट कर सकते हैं। उसके बाद आपको यहाँ पे देखिए अपने बोर्ड का नेम जो कि आपको फिल करना है, तो अपने बोर्ड का नेम जो कि आप यहाँ पे फिल कर देंगे। नेम ऑफ एजुकेशनल इंस्टीट्यूट मतलब अपने कॉलेज का नेम जो कि आप यहाँ पे फिल करेंगे, पूरा अपने कॉलेज का नेम आप यहाँ पे लिखेंगे, स्कूल का नेम फिल करेंगे, पासिंग ऑफ ईयर बताना है, कब आपने क्लास टेंथ पास किया था, तो आप उसे जो कि इस लिस्ट के माध्यम से सेलेक्ट करेंगे। अपने मार्कशीट का जो कि नंबर आपको यहाँ पे फिल करना है तो आप इस तरीके से जो कि फिल कर सकते हैं। उसके बाद अपने सब्जेक्ट यहाँ पे सेलेक्ट सब्जेक्ट, तो आपको यहाँ पे सब्जेक्ट सेलेक्ट करना है। तो जो भी सब्जेक्ट आपका है इस तरीके से, जैसे हमारा पहले हिंदी था, उसके बाद जो कि यहाँ पे मैक्सिमम मार्क्स कितने हैं, तो मैक्सिमम मार्क्स हमारा सौ था और सौ में से हमें कितने नंबर प्राप्त हुए, तो इस तरीके से फिल करेंगे। उसके बाद ऐड एजुकेशनल क्वालिफिकेशन वाले टैब पे क्लिक, क्लिक करेंगे। देखिए यहाँ पे हमारा हिंदी सब्जेक्ट जो कि ऐड हो चुका है। इसी तरीके से जैसे हमारा सेकेंड सब्जेक्ट था इंग्लिश, तो इंग्लिश हम सेलेक्ट करेंगे। इंग्लिश में सौ में से कितने नंबर हमें प्राप्त हुए थे, तो उसकी एंट्री जो कि आप यहाँ पे फिल करेंगे। उसके बाद ऐड क्वालिफिकेशन डिटेल फिल करेंगे। तो इस तरीके से जो कि आपको सारे सब्जेक्ट की एंट्री कर देनी है। मैंने यहाँ पे देखिए सारे सब्जेक्ट की जो कि एंट्री इस तरीके से जो कि कर ली है। अगर आपको कोई त्रुटि लगती है तो आप रिमूव करके फिर से जो कि अपने डिटेल फिल कर सकते हैं, बिल्कुल अपने मार्कशीट के अकॉर्डिंग ही डिटेल जो कि आप फिल करेंगे। उसके बाद आपको यहाँ पे देखिए कितने नंबर आपको प्राप्त हुए थे, टोटल मार्क्स आपके कितने थे, आप परसेंटेज ऑटोमेटिक यहाँ पे कैलकुलेट हो जाएगा, जो कि आपको मार्कशीट से बिल्कुल मैच होनी चाहिए। उसके बाद आपको एड्रेस डिटेल जो कि आपको यहाँ पे फिल करना है, तो सबसे पहले आप अपना यहाँ पे विलेज फिल कर सकते हैं, उसके बाद पोस्ट की एंट्री कर सकते हैं, थाना है तो आप उसकी एंट्री कीजिए, और उसके बाद जो कि अपना सिटी का नेम यहाँ फिल करेंगे, स्टेट तो ऑटोमेटिक आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा, पिन कोड की एंट्री कर देंगे। उसके बाद आपको यहाँ पे देखिए टेक्निकल क्वालिफिकेशन मतलब आईटीआई की डिटेल आपको जो कि फिल करनी है। ये आईटीआई ईयर कब आपने पास किया था तो आपको यहाँ पे ईयर देखने को मिल जाएगा, आप उसे सेलेक्ट कीजिए। आपका जो कि नेशनल ट्रेड सर्टिफिकेट मतलब एनटीसी जो सर्टिफिकेट होता है उसका नंबर आप जो कि आप इस तरीके से मैनुअली जो कि फिल कर देंगे। मैं एग्जांपल के तौर पे बस फिल कर रहा हूँ। यहाँ पे अपने इंस्टीट्यूट या कॉलेज का नेम जो कि आप यहाँ पे फुल जो कि फिल करेंगे। उसके बाद सर्टिफिकेट इशू अथॉरिटी किसने जारी किया था उसको जो कि आप यहाँ पे फिल करेंगे। यहाँ पे देखिए मैक्सिमम मार्क्स आपको कितने मिले थे आप उसकी एंट्री करेंगे, और यहाँ पे आपके ऑब्टेन मार्क्स कितने थे आप जो कि इसे इस तरीके से फिल कर देंगे। तो आपका यहाँ पे देखिए परसेंटेज जो कि कैलकुलेट हो जाएगा। सर्टिफिकेट इशू अथॉरिटी में आपका किसने जारी किया है, एनसीवीटी या एससीवीटी ने, आप उसे जो कि यहाँ पे फिल कर सकते हैं। उसके बाद आप सेव एंड नेक्स्ट कर देंगे। नेक्स्ट स्टेप में आपको देखिए डॉक्यूमेंट अपलोड करना है। सबसे पहले फोटोग्राफ आपको जो कि अपलोड करना है, चूज फाइल पे क्लिक करके अपना फोटोग्राफ अपलोड कर लेंगे। चूज फाइल पे क्लिक करके अपना सिग्नेचर यहाँ पे अपलोड कर लेंगे। उसके बाद डॉक्यूमेंट में आपको सबसे पहले क्लास टेंथ की जो कि मार्कशीट अपलोड करनी है, ओरिजिनल मार्कशीट ही आप जो कि यहाँ पे अपलोड करेंगे। उसके बाद आप जो कि यहाँ पे चूज फाइल पे क्लिक करके यहाँ पे अपलोड कर देंगे। उसके बाद आपसे यहाँ पे देखिए बर्थ सर्टिफिकेट के तौर पे आप जो कि क्लास टेंथ की मार्कशीट भी दे सकते हैं, या अपना बर्थ सर्टिफिकेट भी दे सकते हैं, या स्कूल लिविंग सर्टिफिकेट भी दे सकते हैं, जो कि आपका ओरिजिनल कॉपी ही जो कि आप यहाँ पे स्कैन करके अपलोड करेंगे। उसके बाद आपको यहाँ पे देखिए आरटीआई से रिलेटेड ऑल सेमेस्टर के मार्कशीट जो कि आप मर्ज फाइल में अपलोड स्कैन करके इसको जो कि मर्ज फाइल बना के ही जो कि आप यहाँ पे पीडीएफ फाइल में जो कि अपलोड करेंगे। प्रोविजनल नेशनल ट्रेड सर्टिफिकेट जो कि आप यहाँ पे अपलोड कर देंगे। उसके बाद नेशनल ट्रेड Certificate issue by NCVT से जो आपका प्रोविजनल नेशनल ट्रेड सर्टिफिकेट है एनसीवीटी या एससीवीटी से, आप जो कि यहाँ पे ओरिजिनल फाइल जो कि अपलोड कर देंगे। अगर आपके पास एक से अधिक डॉक्यूमेंट है तो आप उसे मर्ज फाइल कीजिए, पीडीएफ में बनाइए, एक दो पीडीएफ जितने भी आपके स्कैन करके सभी को अपलोड करके स्कैन करके मर्ज करके अपलोड कर दीजिए। उसके बाद आपको यहाँ पे देखिए कास्ट सर्टिफिकेट जो कि आपका सेंट्रल का बना होना चाहिए, आप जो कि उसे यहाँ पे अपलोड कर देंगे। यहाँ पे देखिए self declaration for regarding current status of OBC non creamy layer as per annexure D, तो ये वाला ऑप्शन आपको कहाँ मिलेगा, जो कि ओबीसी कैटेगरी से अगर आप बिलोंग करते हैं तो आपको यहाँ पे देखिए मांग, मांगा जा रहा है self declaration OBC non creamy layer annexure D, तो ये आपको नोटिफिकेशन में मिल जाएगा। एनेक्सर डी आपको देखिए पेज नंबर 22 पे आपको एनेक्सर डी देखने को मिल जाएगा इस तरीके को होगा, जो कि आपको सिर्फ स्वयं ही जो कि फिल करना है। यहाँ पे अपना नेम जो कि फिल कर देंगे, उसके बाद अपने फादर नेम फिल कर देंगे, यहाँ पे जो कि अपना कंप्लीट एड्रेस फिल कर देंगे, डिस्ट्रिक्ट का नेम आप यहाँ पे फिल कर देंगे, जिस भी स्टेट से आप जो कि फॉर्म को फिल कर रहे हैं अपने स्टेट का नेम जो कि आप यहाँ पे फिल कर देंगे। उसके बाद आपको यहाँ पे अपने कास्ट जो कि मेंशन कर देनी है। उसके बाद आप नीचे आएंगे, यहाँ पे अपना प्लेस लिखेंगे, आज की डेट को जिस डेट को आप फॉर्म फिल कर रहे हैं उस डेट को मेंशन कर देंगे। यहाँ पे देखिए सिग्नेचर ऑफ कैंडिडेट, तो अपना सिग्नेचर लिखेंगे, उसके बाद सिग्नेचर करेंगे, उसके बाद नेम ऑफ कैंडिडेट, तो अपना यहाँ पे नाम जो कि लिख देंगे। यहाँ एक तो अपना यहाँ सिग्नेचर करेंगे, दूसरा अपना नाम आप जो कि अपने लिख देंगे। इसी प्रिंट को जो कि आप एक पेज निकालेंगे, इसी प्रिंट को जो कि आप भर लेंगे अपने हैंड राइटिंग में, उसी को स्कैन करके जो कि आप वहाँ पे अपलोड कर देंगे। नेक्स्ट स्टेप में आपको देखिए यहाँ पे प्रिंट प्रीव्यू देखने को मिल जाएगा। चीज़ों को अच्छे तरीके से मिला लेंगे कि फॉर्म में किसी भी प्रकार की कोई त्रुटि ना हो। अगर आपको त्रुटि लगती है तो आप क्लोज करके चीज़ों को करेक्ट कर सकते हैं। अगर आपका सारा डाटा ठीक है तो आपको यहाँ पे चार ऑप्शन देखने को मिल जाएंगे। सारे ऑप्शन को इस तरीके से आप जो कि चेक मार्क कर देंगे। उसके बाद सबमिट वाले टैब पे क्लिक कर देंगे। हमारा फॉर्म देखिए यहाँ पे फाइनल सबमिट हो चुका है। अगर आप S C S T category से बिलोंग करते तो आपको यहाँ पे फाइनल प्रिंट प्राप्त हो जाता। हमने फॉर्म को ओबीसी कैटेगरी से फिल किया है, इसीलिए हमें जो कि पेमेंट करना है। तो आपको देखिए यहाँ पे ओबीसी, ईडब्ल्यूएस और जनरल कैटेगरी के लिए सौ रुपये शुल्क रखे गए हैं। मेक पेमेंट का आपको टैब मिल जाएगा, आप इस पर क्लिक करके अपना पेमेंट जो कि कंप्लीट कर लेंगे। किसी कारणवश अगर आपका पेमेंट कट जाता है, वेरीफाई नहीं होता है, तो आप वेरीफाई पेमेंट वाले टैब पर क्लिक करके यहाँ से अपना पेमेंट जो कि दोबारा वेरीफाई करा सकते हैं। तो मेक पेमेंट वाले हम टैब पे क्लिक करेंगे, पहले अपना पेमेंट जो कि कंप्लीट कर लेंगे। नेक्स्ट स्टेप में हमें देखिए पेमेंट पेज पे रीडायरेक्ट कर दिया गया है, जिसमें आप एसबीआई के नेट बैंकिंग, अदर बैंक के नेट बैंकिंग, एसबीआई के डेबिट कार्ड के माध्यम से पेमेंट कर सकते हैं, या तो आप किसी अदर बैंक के डेबिट कार्ड से पेमेंट कर सकते हैं। तो हमने ऑप्शन देखिए क्लिक हो गया कि अदर बैंक के डेबिट कार्ड पे। उसके बाद जो कि आप यहाँ पे दो बार जो कि कंफर्म करेंगे तो आपका देखिए पेमेंट पोर्टल जो कि ओपन हो चुका है, जहाँ से आप पेमेंट जो कि कंप्लीट करेंगे। कार्ड का नंबर जो कि आप फिल करेंगे, सॉरी कार्ड का नेम जो आपके कार्ड पे नेम मेंशन है, कार्ड का नंबर आप यहाँ फिल करेंगे, expiry date, C number, पे वाले टैब पे क्लिक करेंगे तो आपका रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पे आपको एक ओटीपी प्राप्त हो जाएगा। ओटीपी को आप वेरीफाई कर लेंगे, वहां से आपका फाइनल प्रिंट जो कि प्राप्त हो जाएगा।
उसके बाद आप प्रिंट को सेव करके रख सकते हैं फ्यूचर यूज़ के लिए, फ्यूचर रेफरेंस के लिए। I hope जानकारी अच्छी लगी तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you for watching this video.